चलो उठाँ ये मेरी अमानत है, सिर्फ मेरी रुद्रा अगर तुम इससे शादी करना चाहती हो, तो पहले मुझे मारना होगा रुद्रा प्लीज सीन ग्रेट मत करो एक बार मुल्ले बस सुनाई नहीं देता, चलो उठाँ पुलिस वाले की शादी है ना इसले चाहता कुटे गहरे हुए है इसले चाहता कुटे गहरे हुए है रुद्रा, stop it! I'm sorry It's okay uncle, it's okay, कोई बात दी मेट यारू पाँ जसी बाय है उसके नहीं रहरे है भल्यारश, प्लुषण मेट मेट चाहता क्वे रवा मट ै乐श, बादादी regulate मा म म wage म conscious म SM एपलेखर! रहा रहा जाए बाल रुट्रा, हीट रुट्रा बाल रहा जाए पुरिस अद्रमी में गल्ड़ल नेशनल लफल बोक्सिंग रुट्रा वेल ड़न दामाप जी आप ने तो कमाल कर दिया हम लोग यहां तुम्हें कंधे पर उठाकर ले जाने के लिए नहीं है I have seen you fight before, you are better than this Come on, take your trash and leave Yeahh Yes C'mon, come on Come on, come on Go and break Come on, come on Come on बन्याव साुस्ट त्वेर्णा, श्तौर्विक नर्ट नद आहिस्त द brag मिलें ज मेता से किर 싸ंगें जीया, सिरॉच। ऩरी थे गnt में हूँ.. व्युक्क ए मुट्वार कि ता यू। क्यों कर रहे हो तुम यह सब मैं भी तुमसे यही पूछ रहा हूं कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो तुम मुझे छोड़कर क्यों गई थी पिछले चार साल से मैं तुम्हरी लिए दड़ रहा था आज मुझे इसका जपाब बिलना ही चाहिए आज तुम इसे शादी करने वाली हो न बेशक कर लो लेकिन उस से पहले तुम्हें मुझे ज़वाब देना होगा तुमें जवाब चाहिए ना तो जाकर अपने पिताजी से पूछो, आज मेरी जो ये हालत है ना, that's because of your father. ये तुम क्या कह रही हो, जो कहना है, साफ साफ बोलो. तो जाकर उनी से पूछो, उन्हों नहीं मुझसे कहा था to stay away from you. अगेडमी से तुम्हें कब का डिस्मिस कर दिया गया होता, पता है तुम्हें? मेरे पापा ने तो सारी तैयारियां कर रखी थी. अगर तुम आमे ओफिसर नहीं बनते, तो तुम बरबाद हो जाते. और इन सब की वज़ा तुम्हारे पिताजी होते. पिताजी ऐसा नहीं कर सकते, बामा. इस मैं बेस्ट फ्रेंड. जब मैं आस्ट्रोलिया में थी, उन्होंने मुझे कॉल किया था. उन्होंने मुझे तुमसे बात करने के लिए भी मना किया था. अगर उन्होंने मना किया, तो क्या तुम मुझे भूल जाओगी? आखे दार क्या कर सकती थी मैं? तेल मी? तुम्हें पता है, मुझे असमर कितनी तकलीफ हुई थी. पॉरी तरह से चोट चुकी थी मैं. And you come here on my wedding day and ruin everything for me. You ruined everything for me. चले जाओ यहां से. Leave. अगर जाओगी तुम्हें मुझे गिर्णान प्राव्पारी गुम्हें थीजदेटीध मुझे जाराओगी तुम्हें मुझे अट्जेटीधाबीध पूझेटीधें। झाली दाली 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 दा So I'm heading packin' back into my backpack There ain't nothin' that I want, I can't have I swear this ain't a trap, no But I've been a trap from the get go I swear this ain't a trap, no But I've been a trap from the get go It's your fault, you're going to get to the college You're going to get to the college That's it, that's it That's it, that's it That's it, that's it And you don't cross the line We've got a line We've got a line Don't show the guy Don't show the guy, he's confused Let's go and ask him Hang on My brother What happened? What's the problem? I've been disturbed by you, I'm sorry I'll tell you Matter To *** Misunderstanding तो लूसर संजे की गर्ल्फ्रेंड है ना मैंने खुदी अपनी आखोंसे अब तू क्या बोलने वाला है एक साथ घूमते है फिर तो इतना ड्रामा क्यों कर रहे हूं मुझे संजे पसंद है मुझे नेल्सन से कोई लगावने है मैं तुम्हार साथ टाइम स्पेंड करती थी वक बिताती थी इस सब के पीछे बस एक ही रीजन था यह सब इसलिए करती थी ताकि उसके बारे में जान सको तेरा मतलब तो वह कौन है तुम्ही हो अचली मैं तुम्हें बहुत पसंद करती हूं तुम्हारे बारे में और जानने के लिए उसके साथ दोस्ती की थी अब तुम्हारे बारे में बहुत कुछ जान चुकी हूं सब को जानने के बाद तुम और अच्छे लगने लगे हूं एनिवेज हमारी पहले मुलाकात इस तरह हो कि मैंने सोचा नहीं था वह अब भी आपे खड़ा है वैरी सॉरी हां वैसे रिहसल के लिए मुझे देर हो रही है तो अब तुम लोग अब जा सकते हों बाई शेखर हम बाद में मिलेंगे यह लड़किया भी ना एजरा हटियार एई इधर देख तुटेंशन में क्यों है तुझे पता नहीं क्या लड़कियों से प्यार करने के लिए फॉलो करना पड़ता है अगर फॉलो नहीं करेगा तो हालत इसकी हो जाएगी पहले नमबर पर निकाल फिर वाटसब पर चैट कर तुम बहुत खुबसूरत हो तुम्हारी जैसी दुनिया में कोई लड़की ही नहीं है यह सब बोलेगा तब जाकर वो ओके बोलेगी लेकिन इसने कुछ भी ने किया वो लड़की इससे प्यार कर बैठी अप्रिंशन क्यों ले रहा है जाल एक किया किलेगा जेसे कल लिष से वो प्यार करना शुरू कर देगी बाद कर लोड़काइब अगर इसको ऊकunda नहीं है तो मुझे भी ऊके नहीं है देख इसको जारा देख। यह मेरा पक्का दोस्त इसको बोलते हैं दोस्ती तुझ जहो सच में पसंद और है अगर पस तो नहीं हो ग्राइश की अरे दोष तीरा ये जवाब नहीं दीका रादीका हुआ है मुझे प्रमीशन बेल चुकी है शेखर ऐसे परमिशन हां अरे नान बेल्सी ने परिमिशन दें तर्स अ ट्लिक कार्जां मैंने उसे कर दिया ये सुच्छ का डर था लेकिन आप उसने पर्मिशन दे दी पर्मिशन देरेमाला वो कौन है वो मेरा बाप है क्या वह थोड़ा मुझे पसंद है यह कहने पर मुझ पर हगज़ता आएगा क्या क्या जोक मारी हो कल सबके सामने बोल रही थी कि मैं तुम्हें पसंद हो ना अब इना गुसा किया है जो हुआ मैंने बता दिया ठीक है अब मुझसे मिलने क्यों आएगो इससे पहले मुझे कोई भी लड़की ने पसंद नहीं किया था इसलिए अब तुम जा सकते हो मैं बात पुछू तुम्हारी ये तो सब कुछ एक ही है ठीक से कुछ देख में नहीं सकती हो ना निलसन हो या मैं क्या वर्क पड़ता है बोलो ना शेखर हुआ हाल प्रभ गशां चाहे कोई भी चीज हो उसमें मान फैशरिंग टीफेक्ट होता ही है चाथा हो जांते हो ना यहे तुम कितना भी अख लाकर बात करो हुए नहीं से ही बात करते हो तुम जो भी कहना चाहतेचे हो कम से कम पूरा तो कह सकते हो जब पहलीução form मैंने तुम्हारी बात सुनी थी तब मुझे बहुत अच्छा लगा था उसके बाद में तुम्हारी बात ही चुपके चुपके सुना करती थी पता तुम घ्मेंस्टाइ मने भी रता ञानकों मेरी कमी को मैंने कबने नहीं सुछे में आप मेरा अंधा हो ना ही तुम्हें मुझसे दूर रख रहा है तो तुम्हें अभी पटा दो तुम्हें अभी पटा दो कि इसे मैं सॉरी बोलता हूं स्वाँ आम्हें सॉरी तुंच्छ्ट्ट्ट्रा हुआ राधिका राधिका पूआ राधिका राधिका थे ना भी तुम्हें क्यों अभी आख राधिका पुल्हें ना अगुद का आज लूंख को शादी करने में इतनी जल्द क्यों है सिर्फ शादी ही थोड़ी ना करनी है लाइफ में आगे भी तो बढ़नाैं ना राधिका अपने फ्यूचर के बारे में ज़रा सोच कर देखो और जब शादी करनी है तो इसके साथ कैसे जिंदिगी बिता पाऊगी सुनो मैं देख लूँगा आगे से हम ऐसे नहीं रह सकते हैं इस बात का मतलब क्या है वो सब चोड़ो पहले पढ़ाई खत्म करो इसके बाद यह सब सोचना सुनिए शादी तो करवाने वाले हैं तो अभी शादी करवा दीजिए मैंने कहा था ना बीच में मत बोला करो कुछ मैं इस निकम्मे के साथ इसके शादी कभी नहीं होने देंगा तो हम लोग भी आपके घर से संबंद नहीं बनाना चाहते हैं मैंने बुला है कि आप लोग को यहां बोल रही हैं सच्छा बात कर रहा हूं लेकिन आप मुझा मजबूर मत कीजिए हमारा बच्चा होने वाला ह अब तो हम शादी कर सकते हैं ना मैंने कहा था ना कि मत बलो अब इनके में कोई ज़रूरत नहीं है तेरा बहुत ही गुसे मैं इस पार तो मत था चोड़ूगा नहीं चुप चापनी बात से लिए लड़की वो कैसे सम्हाल होगे तुम पिछले हाफते ही हॉस्पिटल जाने के लिए बाइक में पैट्रोल नहीं था तो मुझसे उधार लेकर गया था पैसे अपने साथ-साथ इसकी जिन्दीकी क्यों खराब कर रहे हो तुम अभी तुम लोगों की उम्र ही क्या है इस सेरे मैं छोटा बच्चा नहीं रहूंगा मैं बड़ा हो चुका हूँ यह आप लोग जानते नहीं हो यह अंधी है फिर भी मुझे अच्छी से जानती है आप से भी ज्यादा यहां रखो बहुत हो गया चली अब चलते हैं बच्चा पैड़ा होते हैं यह उपको बता देंगे ब लेकिन पूरी लाइफ क्या इस अंधी लड़की के साथ बिता पाओ के तुम पागर वो तो ऐसी फ्लो में बूल दिया लेकिन कुछ भी हो जाए पूरी लाइफ मैं इस अंधी के साथ ही बिताऊंगा पागली किसके जसादे कराएगे? मेरी जसाद या तुमारी जसाद? बहुत सुन्दर है, मेरी जैसा सच-सच बताओ ना, तुमारी जैसा है क्या? इसकी आँखे और इसकी नाक, सब मेरे जैसा ही है, हुबाओ मुझ पर गया है इसका चेहरा बिल्कुल मेरे जैसा दिखता है और ये मेरे जैसा ही मस्ती करता है ठीक है, तो अब जल्दी से तुम इसे सोरी किया था ठीक है, मुझे माफ करतो, मेरे बच्चे कुछ बताए भी ना, मैं तुम लोगों को छोड़ कर चला गिया था लेकिन अब तुम लोगों को छोड़ के कहीं नहीं जाओंगा, प्रोमिस राधिका श्री नीवासिन, डॉक्टर गिता की पेशेंट है अच्छा राधिका, वो तपने भाई के साथ चली गई भाई के साथ? हाँ, भाई के साथ चली गई तो तुम यहां के से? मैंने नहीं यहां मुले आया था यह मेरी बैच मेट है, तुम्हारे केस के बारे में बात करने के लिए बुलाया यह क्या क्या रही है? यहां से चलो, तुम्हें कुछ बताना है राधिका की आँख की रौश्णी बचपन में ही चली गई थी क्या यह बात तुम जानते हो? जानता हूँ, दस साल की उम्रे तक वो देख सकती थी लेकिन यह बातें अभी क्यों कर रही हो? क्योंकि और भी बाते हैं जो तुम नहीं जानते उसके प्री नेटल डाइग्नॉसिस ट्रेस रिपोर्ट्स आ गए हैं क्या कहा? उसकी बेटी भी इसी कंडिशन के साथ जनम लेगी राधिका भले ही दस साल की थी जब वो अंधी हुई थी लेकिन उसके बच्चे आठ साल की उमर के पहले ही अंधे हो जाएंगे यह एक जेनेटिक डिसॉर्डर है इसका कोई लाज भी नहीं बुलिए मेडम राधिका की इस हालत में हम उसका ऑपरेशन नहीं कर सकते हैं इस पर में वो जानती है मैंने उसे सब बता दिया है देखो ऐसी सिचुएशन में तुम्हें उससे शादी नहीं करनी चाहिए हम उन्हें एक बड़ा अमाउंट देकर कंपेंसेशन कर लेंगे इससे उनका नुक्सन कवर हो जाएगा इस बात को यहीं पर ख़तम करते हैं इसमें सूचने की क्या बात है तुम फिक्र मत करो मैं सब कुछ समहाल लोंगी तुम उसकी और उस बच्चे की बिलकुल भी फिक्र मत करो उस बच्ची को वो खुछ समहाल लेगी वो हमारा बच्चा है क्या कहां? वो बच्चा हमारा है ट्रादिका तुम था ऐखुछ यहां को दो क्या कर रही है? हमारे बच्चे का पैसला हम करेंगे वो वो हमारा ही हमारा ही खून है कौन क्या मुलेगा मुझे किसी के राई की जरूत नहीं मेरी और मेरी बीवी के पीच के तुम्हारी शांदी हुई है तुम्हारी मां बनने वाली है तो वो मेरी बीवी हुई ना तुम जाओ यहां से तुम मेरे साथ अगर तुमने एक शब भी कहा तो फर कभी मुझे जिन्दा नहीं देखोगे रादिका जिस गो चला निकला यहां से रादिका अंकरे और चलो यहां से रादिकाव मेरी बातों को गुस्सा धूंकर ध्यान से जुनों अब मैंने तुम्हारी तरह ही दोनों आंकों पर पट्टी बांद ली है तुम जिस तरह इस दुनिया को महसूस करती हो मैं भी उसी तरह महसूस करने वाला हूँ इस तरह दुनिया को देखने पर बहुत अंधिरापन और अफसोस लगता है शायद मैं मसाख करना हूँ ऐसा सोच रही हो लेकिन ऐसा कुछ नहीं है तुम और बच्चा अंधे हो इस कारण से बैठ तुम लोगों के साथ नहीं रह पा रहा हूँ ऐसा लगता है ना ऐसी आंकों के मुझे जरूरत नहीं है मुझे परोसा गुरो रादी का मैं सच कह रहा हूँ दुनिया कुछ भी बोले मुझे तुमारी जरूरत है बस इतना ही तुम मुझे नहीं चाहती कोई बात नहीं लेकिन मैं तुम्हे चाहता हूँ तुम भी और तुम्हारे पेट में जो बच्चा पन रहा है वो भी मुझे चाहिए रादी का एक बात पोना मैं भूल गया हम दोनकी तो रहे की लड़की पैदा होने वाली है तुम्हार नहीं आओगी तो मैं जाओते दूगा जल्दी आओ मैंने पास आओ मैंने पास दूनाओ जाओ जाओ मैं आओगी हम तुनों भी तुम्हारे साँ चलेंगे ले चलो तुम्हे पता है तुम्हे पता है मैं जब ये बात मेरे पापा को पता चली तो वो सारी कामधाम छोड़कर मेरे साथ टाइम्स्वन करने लगे हर वक्त मेरे साथ ही रहते थे एक बार हम लॉंग ट्रिप पर जा रहे थे मैं और मेरे पापा एक साथ एप उचाते समय हमारी गाड़ी खराब हो गई कार खराब होने के बाद पापा उसे रिपेर करने में लग गए और मैं चलते चलते वहां के पास ही एक बीच में पहुँच गई वहां के समद्र को देखते देखते बस वहीं बीच के पास बैठ गई समद्र की लहरें आकर मेरे पैरों को छू रही थी अंदर से मैं कुछ खबरासी रही थी पर मेरे पापा मेरे पीछे आकर खड़े हो गए थी और तभी मुझे उनके गीले पैरों को देखकर समझाया कि वो वहां मेरे पीछे काफी देर से खड़े थे तब मुझे ऐसास हुआ कि मैं कहीं भी रहूं कुछ भी करती रहूं मेरे पापा ही मेरे साहरा है तो चलो हम चलते हैं कहां उसी बीच पर तुम लेकर जाओगे क्यों तुम्हारे पापा लेकर जा सकते हैं तो मैं भी बच्ची को ले जा सकता हूं हम भी बीच पर जाते हैं और वहां के पाड़ों पर खोशी से दिन बिताएंगे अच्छा होगा कोई और वहां पर आकर हमें परिशन ना करें मेरी बच्ची को मेरे बिनाने कर चाहूंगे ले जाओंगा मैरे भी रुएंगी तो मैं हां तो तो हम जा वह हम हम तुमने इक बात नोटिस की जब यह रोती है तो तुम्हारे चैसे हग लाती है ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए और ऐसा होगा तो तो तुम उसे पसंद नहीं करोगे अगर इसे दिखाई नहीं देगा तो तुम इससे नफरत करोगे अगरे तब तुम्हें इससे बहुत प्यार करूंगा पैकर्स र्मुवर्स को बुलवा कि करवा लेते यह सब यार कहां पसा दिया अरे वो पैसे लेंगे लेकिन काँ ठीक से नहीं करेंगे अहां फोकट में करने के लिए तुछे हम ही मिलते है ना चप-चप काम कर अवैसे जुट बोलते हो तो बिल्कुल नहीं है क्या पूल र तो पड़ा था प्ता दुमे इसको में जानती हूं अब तो कोई फाइदा नहीं है तो अ जानती हूं है सकत राधिक अरे वह रादिका शेकर मुम्माई में जू बीचे हैं सबने सचेटो चन्नाई में मरीना सच जओ और केर्ला में गोवलम गोवा में कही सारे बीचे से और तुने उनके बार में मुझे तुमने बताया नहीं बोलो रादिका शेकर शेकर हम बीच मर जाएंगे जुमारे साथ और अपने बच्चे के साथ अलाव यू रादिका के साथ कौन है बेटी परा मिले है अलाव यू वो पर मैं भूँ इता रिखा कईगी Gए तुम लगहिता एक तुम को छूड़ गया बाएविए पर लूगा, कर बाएविए कुछे को को डॉक्टर, जब दो आपनों पीजे आठीए डॉक्टर को पास्टॉप हो रही है मुझारी शेक रदी रही पास्टॉप रहे पास्टॉप रहे जब पास्टॉप डॉक्त तुम्हारे में बङली और मैं कईसे रहें और अगिशे हो कर दो जो खुड़ी लुड़ी! पूरी लाइब एस अंदी लुटी के साथ मेताब आओगा क्या तूंपागा I love you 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 Daddy I love you I love you इस युग का गुस्टाः और इस युग की Кsaat इस युग की प्रतियोगी ता और इस युग का अकेलापन और इस युग का तूफान आ रहा है इसका सामना करने के हिम्मत किसमे है जमाने के साथ साथ गिरते हुए फूलों में से एक अजीब सा भूल है तू प्यार भरी जिन्दगी जीने के लिए तेरी किसमत में लिखा ही नहीं है एलो कहा हो तूम तूम समझ रही हो कि मैं तुम्हे पकड़ नहीं सकता तूम पकड़ो किसमत में तूम्हें तूम्हें जल्दी आएए जल्दी आएए जस्टिंग शीटिल ब्रिधिंग हमें एक गर्दी के दर से हॉस्पिटल ले जाना होगा मेरे हाथ पैर कांप रहे मैं ठीक से गाड़ी नहीं चला पाऊंगा ठीक है तूम्हे गाड़ी चला दूँगा जल्दी आएए उठाईए इसे जस्टिंग ये बात हारनी को ना पता चले आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए देखिए इसे कुछ नहीं होने वाला हम जल्दी हॉस्पिटल पहुँच जाएंगे आप डॉक्टर कादर को फोन लगाईए अरे अगले हफते तेरी और हरनी की शादी है इस लड़की को हॉस्पिटल में ले जाकर भरती करवाने के बाद हम सब मुसीबत में फस जाएंगे समझ नहीं रहे हो तुम आप कैसी बाते कर रहे है डॉक्टर को फोन लगाईए न प्लीज है सुनो यहां कुछ भी हुआ ही नहीं और हमने किसी को नहीं देखा और वैसे भी हमारी कोई गल्ती तो है नहीं अगर यह आदे घंडे में होस्पिडल बहुचगी तो हम इसे बचा पाएंगे अंगल तुम्हे भगवान के उपर भरोसा है ना तो इसे भगवान बचा ही लेंगे हम इसे यहीं साड़क पर उतार कर यहां से चलते हैं उपर वाला हमें कभी माफ नहीं करेगा वो भी जिन्दा है देखे सांसे चल रही है उसकी बेटी मैं जो कह रहा हूँ से मालो हम चलते हैं यहां से हम ऐसा नहीं कर सकते मैं इतनी देर से तुम्हें समझा रहा हूँ समझ भी नहीं आता अगर ऐसा हार्ड़ी के साथ हुआ हो तो तुम इस रर्की को बचा कर बहुत महान बने माले हूँ कह रहा हूँ ना गाड़ी रोको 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 जस्टिन अंकल पीछे देखें अंकल लगत इसकी जहान चली गए कि अंकल देखें को रहा हुआ गहा हुआ है अंकल आता सकता रहा हुआ है कि अपल अंकल ऐसे समझ तो झाल था झाल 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 है यह इश्वान के तुम्हारा हक्त है इसे माफी दो और इसकी आत्मा को शांती दो इस धर्ती से छुटका रहा है और यह तुम्हारे पास आ रहा है इसे जन्नत में जगा दो तुम्हारे पिटा जी नहीं है उनकी तुपित खाल रहा है आमीन आमीन बहुत ही नेक इंसां थे है हम सब को छोड़कर चले गए आंटी प्लीज अल्टी किया आंटी रूए मत अंदर आई यहां सब खाना घारे हैं प्लीज आई मरने से पहले अंकल ने कहा था कि जस्टिन उनकी बेटी को अच्छी तरह से संभा लेगा और यहीं उनकी आखरी इच्छा थी मेरी और चस्टिन की शादी के लिए डाड कभी नहीं माने के ऐसा सोच रही थी मैं पर डाड तो डाड होते हैं मेरी बात आज तक उन्होंने कभी नहीं टाली है मुझे तो याद नहीं है मा नहीं है ऐसा उन्होंने कभी महसूस ही नहीं होने दिया डाड और चस्टिन दोनों पिजनेस और पोस्टन लाइफ को कभी मिक्स नहीं होने देते किने भी बड़े परिशानी हो, घर तक कभी नहीं लाते उसे चाहे किने भी बड़ी मुश्किल क्यों ना हो, उसे個人 ही रखो यही डाडी ने सिखाया था ये दोनों लोग मिलकर क्या करते हैं, ये मैं नहीं जानती लेकिन ये जानती हूँ कि इन लोगों ने मेरे पीछे बहुत कुछ किया है सच कह रही हूँ न? हलो, गुट मॉर्निंग सर्व सुनो, उसे फोन करके बोल दो कि मैं पहुँचने ही वाला हूँ ओके सर्व मैं अल्मोस्ट पहुँची गया हूँ ठीक है सर सर, वो लोग आ गए क्या? मैं आदे घंटे से वेट कर रहा हूँ, यहाँ पर कोई नहीं आया अगर पांच मिट में कोई नहीं आया तो मैं चला जाओंगा, समझ गया न? वो लोग आ जाँगे सर हलो, सर वो लोग आ जाँगे सर हलो, उनकी बातों में आकर तु मेरा टाइम बर्बाद कर रहे हो नहीं सर, वो लोग आ जाँगे, पता नहीं क्या हो गया वो फोन करे तो अटेंड मत करना नहीं सर, लेकिन वो लोग अच्छा दामने के असा बोला था बस करो, लगता वो हमारे सर मजाग कर रहे है जोस्टिन, मैं आठी के घर से निकल चुकी हूँ, कहां हो तो? मुझे आने में दो हंटे लग जाएंगे तुम दयार रहना फादर अबराहम ने चर्च में फांक्शन रखने के लिए दस्तारीक की डेट दी है मेरे ख्याल से हम ही जाकर उनसे एक बार मिल लेना चाहिए हाँ, ठीक है और डाडी के इंशरंस के बारे में कुछ पता चला? नहीं, उसमें थोड़ी सी फॉर्मालिटीज बची हैं अभी और क्या फॉर्मालिटीज हैं? सुनो, मैं तुमसे बाद में बात करता हूँ क्या हो, क्या हो? मैंने कहाना बाद में बात करता हूँ चस्टिन? क्या है कि अच्छिश करो उठने की अच्छे से सांस लेंदे रहो कि अच्छे से सांस लेंदे रहो हेलो हां मैं वा एक प्षेंट लेकी आरहो हूं जी हां वो एक एक्सिडेंट केस है मैं बस बीसी मिनिट में वा पहुचाँ आँगा जी मेरा नाम है टॉक्टर थ्रीलोक दुष्त नुट सीम्ने का अफिए। नदेगे सब्सक्राइज़ मंगे लुफ थार्ण अफिए। यह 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 मुछा जो बेज देखना आफिए। यह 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 मंगे लगए। इमेडियेटली इसे एमेजनसी में एडमिट कीजिए एक्सिजटन केस है ना यह 90 परसंट डैमेज हो चुका है इसे एडमिट कीजिए और ट्रीटमेंट शुरू कीजिए तब तक इसकी जान चली जाएगी उसके बाद ट्रीटमेंट का क्या फ़ड़ा जल्दी कुछ कीजिए सर अपका नाम तरी लोग तरी लोग शेखर ओके जस्टन कि स्यादा स्ट्रेन मत लो एक अफ़ते तक और पीन रहेगा ऐसा डॉक्टर कह रहे हैं वो किदर है कौन जिसने मुझे यह एड्मिट करवाए वह ऑ डॉक्टर त्री लोग की बात कर रहे हो वो तुम्हारा ऑपरेशन होने तक यहीं पर थे कल रात भी आये थे फिर से आउंगा ऐसा कह कर गये हैं बात करनी हैं उन से नहीं मेरा मतलब क्या अर्डी मुझ यहां से से ले जाओ जितना जल्दी हो से कर मुझे यहां से डिस्चार्ज कर गर ले जाओ वह हमारे अड्र ञानत रहे हैं जस्तिन क्या बात है कि कोशिश करो मैं उसे नहीं मिलना चाहता हूँ चस्टिन वोट्स रॉंग माडम वो जानवरों के डॉक्टर त्रिलोग आये है उन्हें बुलाओं क्या हाई प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से इसे दवाईया दे रही हो ना अभी अभी होश में आया है काफी परिशान देख रहा है शायद बॉरी में पेन है चिन्ता की बात नहीं है एक हफते में ठीक हो जाएगा दो महीने इसे एक कंप्लीट बेड रेस्ट लेना होगा ये वाज दिस क्लोज एक आदा गंटा वी इधर उदर हो जाता तो हम जस्टिन को बचा नहीं पाते सही वक्त पर भगवान ने आपको वहाँ भेज दिया था कुछ दिन पहले मेरी बीवी कार एक्सिडेंट में मारी गई थी तब भगवान ने उसे बचाने के लिए किसी को नहीं भेजा जस्टिन की तरह वह किस्मत वाली नहीं थी इनके देख्भाल अच्छे से करना और कुछ हो तो मुझे याद करना वैसे मैं तो यहीं हूं डरने की कोई बात नहीं है मैं बात में फोन करता हूं यहाँ जस्टन क्यों रहा हूं यह जस्टन क्यों रुछ यह बताओ मुस्ते बट बडए गलती हो की सच और बात बडए गलती हो गए हेलो हां बोल रही है हां बोलो ना यहां एक पेशन के साथ हूं खाना ना खाने के लिए जित कर रहा है लेकिन अब ठीक है बोलो ना क्या आप जड़ा हॉस्पिटल तक का सकते हैं अब जस्टिन अब से मिलना चाहता है ओ वसे आज इवनिंग में आने वाला था कोई बत नहीं अभी आता हूं एक घंटे में आ जाओंगा तांक यू इस ओके डोज चेंज किया है ना आज हाँ सर ट्री लोग आये हैं आई यू शूर अबार दस हां यस ठीक है तो मैं चलती हूं समझ में नहीं आता क्यों से कैस फेस करूं तुम घर चली जाओ मैं कॉल करूंगा तुम घर चली जाओ मैं कॉल करूंगा अरे वाह पहली बार आपको में उठते वे देख रहा हूं है अब कैसा लग रहा है जस्टिन सर आपको कैसे ठेंक्स करूं में इस समझ में नहीं है अरे ठेंक्स मुझे मत काओ बलके तिरुपती जी से काओ उनके दर्शन के लिए जा रहा था तभी आपको देख लिया और बचाने में काम्याब भी रहा हरनी कहां गई सर आपको एक बात बतानी थी क्या पता नहीं आप कैसे रियाक्ट करेंगे लेकिन आपकी वाइफ के बारे में उसे कैसे जानते हो तुम जिस गाड़ी से उसका एक्सिडेंट हुआ था उस गाड़ी में मैं भी था गाड़ी हारनी की पिता जी चला रहे थे और हॉस्पिटल ले जारे की हमने पूरी कोशिश थी लेकिन रास्ते में ही गाड़ी के अंदर उनकी जान चली गई थी एक्सिडेंट के बाद चार साल तक मैं चैन से सो नहीं पाया मैं सोच रहा था कि उसके घरवालों के इनफॉर्म कर दू कि असल में क्या हुआ था उसे बचा रहे की कोशिश की लेकिन हम बचा नहीं पाए मुझ में हिम्मर्ट नहीं थी मैं अंदर से टूट गया था अगर मैं माफी मागू तो नहीं मैं माफी का कॉपार नहीं हाथ हीला सकते हो सर हाथ हीला सकते हो या नहीं पार्शल पेरालेसिस लगता है डोस कम है मैंने ठीक से इंजट नहीं किया कैसे गलतियां हो जाती है सिर्फ बीस मिनट बचे हैं पहले तुम्हारी बोलती बंद होगी उसके बाद सांस रुख जाएगी और बिना ऑक्सीजन के हार्ट अटेक आ जाएगा आखों के सामने अंधेरा चाने लगेगा तुम्हारे ससुर जी के खाने में भी मैंने थर्टी एमेल मिलाया था फर्स टाइम है ना इसलिए यह सब लग रहा है मेरी बातों को सुनने से पहले ही वो वही पर टपग गया है अच्छा होता मेरे बारे में चान कर मर जाते हैं वो तडप तडप कर मर रहे थे जो मैं खोशी सबेख रहा है तेरी ये मौत भी मैं लाइव देखना चाहता हूं मैं और आईशा बैंगलूरू में रहते थे जातीवाद की वज़े से हमें बहुत परिशानी जहनी पड़ी शादी के बाद हमें दोनों के खरवालों को मनाने में पूरा एक साल लग गया था और उसके बद हनीमून बहुत ही प्लान करने के बाद हम दोनों यहाँ आये थे आईशा को हिल स्टेशन्स पसंद नहीं थे मैंने ही उसे यहाने पर मजबूर किया एक्सिदेंट के बाद मैं वापस गाउनी गया यही पर छोटा सा क्लीनिक शुरू करके प्रैक्टिस शुरू की तुम लोगों का पता लगाने के लिए बहुत तकलीफ उठाई गाड़ी के बारे में जानने के लिए मैं एक्सपर्ट हो गया था जब गाड़ी के ब्रेक जाम हुए थे तो जान बचने के 50-50 चैंसे थे लेकिन जैसा मैंने प्लान बनाया था उसी तरह तुर जिंदा बच गया जहां मैंने आईशा को खोया वहीं पर तुझे पकड़ने का सुड़ाग भी मिला और मैं सक्सस हो गया सिर्फ तेरी गाड़ी के टायर के निशान को रखकर तेरी गाड़ी का पता किया तेरे जैसी गाड़ी कई लोगों नहीं रखी थी हलो हाँ नमस्ते भईया मिरा नाम आनंद है सर एक ज़रूरी बात करनी है मिस्टर चार्ल्स सर मुझे एक छोटी सी इंफोर्मेशन चाहिए थी एक एक को मैं चुम चुम करण रहा था कि कहीं से कोई सुराग मिल जाए एक कार की डिटिल चाहिए सर ओके सर कुछ सवाल है उसका जवाब देंगे सर भाड़े बीमडवलू थी फाइव टू फाइव टू फाइव टी ठीक है सर ऐसी चान बिन करके वो गाड़ी फादर देव सगायन की है ये पता चलने तक तीन साल बीद गए थे हाँ बोलो थामस बोलो तेरे ससुर की आवाज को जब मैंने सुना तब मुझे पता चला कि वो लोग तुम ही हो वो पैसे तो दे रहा है ना तो गाड़ी बेचने ने तकलीफ क्या है मेरे कोशिश कामियाभी में बदल गई तीन साल के महनद का फल मुझे मिल गया इतने सालों में उस तेन उस आवाज को मैंने पहली बार सुना मेरे आईशा के मरने की वज़े वो आवाजी थी तुम दोनों की बातों को मैंने साफ साफ सुना था जब वो घुट-घुट कर मर रही थी हमें, हमें एक गटी के दर से लो फड़ ले जाना होगा जस्टर, यह बात हारने को ना पता चले इस लड़के को कुछ नहीं को बागवानी से बचा लेगा हम जानी रोस्पिटल को होच जाएगे आपको फिर कदर को लाएगे आईशा सुन, यहाँ कुछ भी हुआ ही नहीं और हमने किसी को नहीं देखा इस लड़की को हॉस्पिटल में ले जाकर भारती करवाने के बाद हम सब मुसिवन में पर जाएगे समझ ली रहे हो तो तो इसे भगवानी बचा ही लेंके हम इसे यहीं सड़त पर उधार कर यहाँ से चलते हैं स्टॉप, स्टॉप, प्लीज आईशा आईशा तेरी गाड़ी से एक्सिडेंट होने के बाद भी वो जिन्दा थी तेरे ससुर ने कहा था ना कि भगवान उसे बचा लेगा तब भी वो जिन्दा थी तुमने जब कहा कि यह हरनी जैसी है उस वक्त भी वो सिन्दा थी तुम लोग उसे रोड पर छोड़ कर चले गए लेकिन मेरे आने तक वो सिन्दा थी तुल्योग आईशा आईशा कि अईशा आईशा आईशा अचा अगि मैं तुम लोगों को ढून लूँगा मेरी आईशा की जान जिस तरह पल-पल निकल रही थी उसी तरह तुम्हें भी तड़ बना चाहता हूँ हर पाप की सजा मौत होती है वैसे तुने मुझे पूरा सच बताया सुनकर अच्छा लगा Rest in peace You are a good man But not good enough क्योंकि अगर तू अच्छा होता तो आईशा अज जिन्दा होती Bye Justin आईशा की post-mortem report पढ़कर मैं पूरी तरह तूट चुका था उसकी शोल्डर की हड़ी तूट चुकी थी और तब मुझे बहुत दर्द हो रहा था और उस दर्द के बारे में मैं किसी को नहीं बता सकता She was pregnant तूने सिर्फ एक नहीं बल्कि तीन तीन जाने ली है तो उसकी सजा तो तुझे मिलनी चाहिए प्रेश बल्कि तूने बल्कि तूने ली है प्रेश बल्कि तूने बल्कि तूने ली है Are you sure Shikhar? कहीं हम जन्दी तो नहीं कर रहे हैं You think we are ready to start our family? यह family, यह बच्चे, यह जिम्मेदारियां यह सब हम कैसे संभाल पाएंगे यह जिम्मेदाब है यह सब दो हम जन्दी जन्दी तो एमाँ जन्दीम्मेदाब है झाल जाल हेलो कहा हं तुम 정도 här यह जंगल हैं यह यह जंगली जानवर रहते हैं कैचाप वो यह बात है अच्छा तुम्हेंगे पड़ेर्मेंदी की और गाना सुना कर दिखाँ तुनक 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 शुट आप बदले की आग जोर से धदक रही है मरने के बाद केवल अस्थिया ही बाकी रह जाती है लेकिन कुछ ही समय में वो मिट्टी में मिल जाती है सजा देने वाला एक और पापी को बांटने वाला एक होता है जब नसीब में गिरावट ही लिखी है तो तेरे नसीब में कहीं फ़ला लेने की जड़ाई में है इस आदमी के भरोसे मैंने तेरी शादी इससे करवाई यही मेरी गलती है पेकार में वक्त बर्बाद मत करो बीवी को ले कर जाओ शिवा चलो बैग लेके आँ इसके बाद एक बल भी यहां नहीं रहना है शिवा चलो मेरे साथ शिवा अभी तुम्हें यहां से खाली हज जाना होगा तुम्हें इसका साथ कभी नहीं मिलेगा इस जनम में तुम इस बच्चे की च्छाउं तक को नहीं देपाव की जनना है जन है जन 우와, भ mover के लोगा ही जननी जनना है जना है कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर का दो आगा है तो कितने देर से फोन लगा भागा रहा हूँ चल दिया चल दिया शीवा सुनो वह देखो झाल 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 चल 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 ऑल झाल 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 चल तो चाल झाल चल चल थाहु आओ अरे वह मर गया है अरह जो आई होस्पिटल लेकर जाएंगे तो भी मरेंगा कंफर्म क्यों मैं सही गहा हु ना भाई देखाना आजल आपन एकाम सब्सक्राइब कर दोदो आच्वासी है और जो प्रुम सब्सक्राइब कोई भी चूप नहीं समझे तुने कभी जंगली सुवर देखा है क्या जंगली सुवर क्या बोल रहो हमारा प्लान कभी गड़र वह तुछ जंगता नहीं है अगर तेरी आखों पर पट्टी बांधी जाएगी ना तो तु भी जंगली सुवर दिखेगा अब यह बक्वास बंदकर वरना तेरा मुझ तोड़ दूगा समझा अच्छी बात है ओके कुछ समझ में आया है पड़े पर चलो उससे मिलने का पूरा हक है मुझे भले ही तुम्हारी तीन शादियों क्यों ना हुई हो अरे कोई अच्छा गाना का है ठीक है अच्छा गाता है हमेशा पुराने गाने गाता है कोई नया गाना सुना ना अभी लो लामत देखा है पहली बार साजन की आखों जो गाने मुझे पसंद नहीं है वो मैं सुनना नहीं हुआ अरे दीवानों गाते रहो गाते रहो पहचानों कहा से चार रोना धूना बंद करो रोने से कुछ नहीं होने वाला ऐसे का थीवान ठीक है ठीक है मैं आता हूं ए शिमा चलो जलना कितना खाता है जहां बैठता है वहीजाता रहता है तेरे बाप की घर का खाता हूं हमेशा मेरे खाने की पीछे पढ़ा रहता है इस घर में कुत्ता है क्या ये खाना उसे मत खिलाना वरना वो मर जाएगा बहुत ही बख्वास खाना था स्माइल सर खाना खाने जा रहे हैं क्या हों नहीं अभी आ रहा हूं अच्छ है जिसे आप लोग ने बारा वह पावर्फुल है अभी होस्पिटल में सर फट गया उसका उसके शरीर से बहुत ज्यादा खुन निकल चुका है एफायर किया हुआ है मैं समालोंगा बड़े खर का लड़क है यार हम इसे क्यों बैस कर रहे हैं चलो ना उसको फोड़ देते हैं है कि अधाय है कि अधाय है अधाय है निकल जात रहे हो तो फुम लोको ने उसे मारा वह खलत नहीं था एक इसी को पता चले बगेर अगर मारा होता ना थो अभी तक चैन की नीन्द सो रहे होते तो अरे भाए ने बहुत से लोगों का खून किया लेकिन आज तक वो मेरी वजल से पुलिस के हाथ नहीं लगा है मेरी तरह बनने वह भी जाता है लेकिन मेरी तरह बनने के लिए गट्स चाहिए तेरा वे जरूर आएगा पर तुझे अभी बहुत कुछ सेखना है हम अश्यार कर दो कि अनलोगों के साथ हाजना अखा यहागा इंगा अधिर यह पीएगा लो आ गया बड़ा सरपंच गाव में सब की पंचायत करता है लेकिन खुद के घर में क्या हो रहा है उसे नहीं पता लगता है अभी भी बहुत गुस्से में है यहां से भागना ही ठीक रहेगा तो यह अब तक जिन्दा है मुझे लगा कि किसी के हातों यह मर गया क्या इसे ज इसके चिंता करती है कभी सोचा है इसने ए चिलामत हमको क्या अल्दुफादु गुंटा समझाए क्या जो कोई भी आकर टपका के चला जाएगा बहुत अब मुझ बन करो ज्यादा बोलोगे ता जबान कीच लूँगी मैं जा यहां से आएं तर मेरे दर्वादे पर कड़न जाने में तुमसे प्यार कर बैठी है मेरी कलती थी लेकिन आज मुझे अपनी गलती का हैसास हो रहा है क्यों मेरे साथ ऐसा कर रहे हो तुम क्यों कर रहे हो यह सब दर्वादा खोलो खोलो दर्वादा लेकिन आएं तर में तर्वादा सणो सनो सनो तुमा मचसे प्याहन ही करते ना यहादा चैवादा जा वादा तुमा सबस्के से लुमा सुमा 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 झाल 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 कल से मैं तुम दोनों पर चिल्दा रही थी लेकिन इसकी वजा पूछी तुमने कि दोनों को इतना खराब खाना दे रही थी खमसिका में पर पूछ तो लिया होता छोड़ों तुम्हें किसी बात से फरक नहीं पड़ता अरे तुम भी अपने भाईया जैसे हो गए ना रात को घर जल्दी आ जाना ठीक है मैं बुलाता हो अब फोन रख अले रखना भाई हम लोग 10 मिनट में पहुंच जाएंगे ठीक है ना ठीक है भाई अरे इतना घुसे से क्या देख रहा है भाई ने बुलाया था चल अब चल निकलते हैं भाई हमारे हालात को भी तु समझे किसी काम के नहीं हो तुम लोग छोड़ो जाने दो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता अब एसीपी अभी स्पॉर्ट पे आ रहे हैं पॉर्डी को अब यहां नहीं रख सकता है तुम यह पहले भी कह चुके हो प्पपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप पापा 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 चले जाओ मुझे किसी की भी जरुवत नहीं है चले जाओ सब लोग जाओ जाओ शिवा एई शिवा मेरबानी करके अपने भाई को यहां से ले जाओ ने तो तेरे पापों से मार मार के लाश बना देंगे तो उसे बोल कि वह यहां से चला जाए पापा जाओ पापा जाओ मुझे किसी की भी जरुवत नहीं है पहले मुझे तेरी मा छोड़ कर चली गई और बाद में तू भी इसे ले कर जा रहा है अच्छा ही कर रहा है तू बहुत अच्छा कर रहा है ले जा इसे ले के जा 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 मुझे किसी के लिए जरुवत नहीं है चले जा सब लोगे हाँ से सर हमेशा की तरह वो यह पीने आये थे उनके बगल में एक आदमी बैट के पी रहा था फिर अचानक उसने बंदुग निकाली और उन्हें शूट कर दिया सर उसाद भी के बारे में जानते हो उसका हुलिया याद है समधा नहीं सर है उसका चेरा याद है क्या तुझे नहीं सर मुझे कुछ ठीक से याद नहीं बराबर देखनी पाया सर अगर सेसी टीवी केमरा चेक करेंगे तो परद तुझू कर ए क्या बोल रहा है यह कुछ नहीं सर वो अभे तीवी तो मेरे सवाल का चवाब दो सर अगर सेसी टीवी पुटेचे करेंगे तो पता चंद आगा सर पता चंद आगा इसकी फोटो अपने हर आद्मियों तक पहुचा दो इससे टपकाने के बाद ही हम कोई दूसरा काम करेंगे इसका नाम विश्णू है मुंबे में ट्रांसपोर्ट कंपणी चलाता है और इसी वज़ा से वो गोवा केरला ऐसी जगाओ पे घूमते रहता है त्रांसपोर्ट का दंदा है इसलिए कई जगा गुमता रता है अभी वो यहां पर नहीं है मुंबे चलागे होगा वापस शिवा अचानक तुम्हें अपने बाप पर इतना प्यार कहां से आ गया बताओ शिवा मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ मच ज़िए मेरी खादिर मच ज़िए हमारी मच्ची की बारे में गच ज़िए हमारी जिंदेकी की बारे में सुच शिवा शिवा ? मेरी बात गोर से सुना, जितनी जल्दी हो सके, तुम्हे काम खतम करना है, और फिर यहां वापसाना है, समझ गए? करना है, तुम्हे क्यों बहार आया हो, जाओ दोनों जाकर अंदर बैठ जाओ, तेरी चक्कर में कुछ ना कुछ गड़ा है, क्यां, जे एल झाल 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 झाल, जाल झाल कि विश्णु नॉर्म से लगता है भगवान का अदमी है उसका असलिक हम दूबई में अरे तू मेरे को धंदा सिखाएगा मैं बताउं तेरा मार्जिन क्या है तेरे घर के अंदर घुशके पैसे कैसे वसुल करने मुझे अची तरह से मालूम है यह पूरी मेरे को मत बान समझा ना दिलेश का पंद्रा लाग आने वाला है बाई तुम लोग जाओ आज काम नहीं होने वाला है कि रूलिंग पार्टी से लेकर ऑपोजिशन तक सबका खर्चा बाटा हुए उसके साथ यह कोई छोटी मुर्गी नहीं है यह इंदर आ लगता है इसकी सटक गई है किसी और की मुसीवत अपने सिर पर क्यों ले रहा है बेगानी शादी में अब्दुल्ला मत बन विश्नु का और इजनल बिजनेस दुबाई में चल रहा है क्या जल रहा तेरा लेकिन गेम बजाने इतना असान नहीं है अरे यह सब बाते हमें क् हम भी जानते हैं ना भाई ने आपके लिए मटन बिर्यानी भेजा है यह लोग यहां के कुछ भी बोलेंगे और तू अपने धंदे का वाट लगा लेगा एड़ा हो गया है क्या यह चोक्रा लोग मुझे नहीं चाहिए घर पे तेरे को कितनी बार बोला मेरे धंदे में तू अपना संभाल मुझे मेरा देखने दे समझी है कि तुम लोग उसका गेम बजा सकते हो या नहीं पूछ रहे हैं हमसे हो पाएगा या नहीं हो जाएगा लेकिन टाइम लगेगा वो कल दुबई के लिए निकल रहा है है कि उसके आने के बाद ही कुछ होगा अभी वह दुबई जा रहा है दाए उसके गेम बजा डालेंगे क्या वहाने तक वर उसका इंत जार नहीं कर सक्ते उसका आज प्लिए चांस हैndra अब अपने पास इत्ना ज़्यादा समय नहीं है बहाई यह कह रहा है कि कल लास दे उसका पुजा पाठका मारना है तो यही अच्छा चांस है अर्य क्या बोल रहा है क्वाली खत्म करते हैं क्या बोल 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 बत्म करते हैं जब तक ना बोले अंदर ही रहना अगर कुछ गडबड किया ना तो अट दिया तोड़ूँगा जितना बोला है उत्रहे कर ज्यादा दिमाग चलाएगा तो ठोक दूगा झालवणा यर्णा कि हम motorcycle थांदिक अमुला ही थाल ही रहना तोड़ा तो Whenever खाहिक छेख दिया मुलखब Mr. झार फंग है जा लगता है अज़ नज़ हो अपने कानÏ मैंनlesia अचीयाओ... कर वा घज़ एंड रंडों कि ओ्तर, कर वार्ट! को जञए हो नच्सक्थर्टे हो! बस्क्षर्टे हो आज बस्क्रीम। कि विल्म, यार दोर वार्ते हो अरे वो उपर क्या है कर दो झाल कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 वह लाओ बूला था मत कर मत कर धंदे की वात लग जाएगी बोला था कौन फारवा ये अब जिन्दे की भर भागते रहो या चुपते रहो दो दिन में सब सही हो जागा बहुत चुप अब इसके आगे कुछ भी बोला ना तो मुझ तोड़ दूगी तेरा अंदे लेके जा इसको चलो भाई आजा आज कोई भी रूम भाड़े पर नहीं देने का किसी का भी फोन नहीं उठाने का वो चोक्रा लोग और डॉक्टर किदर रहा है अब आप पिलेट जा भाई इदर मैं डॉक्टर को लेके आती हूं हाँ है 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 यह यह तु क्या कह रहा है डॉक्टर साम हाँ चूड़के जला क्या बाई च्छा को मारते हुए तुने देखा क्या हाँ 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 मैं कली आता हूं है तक तक तुम अपने अपने भाई शंकर को संभालना समझा क्या समझ गया क्या है क्या हुआ हुआ है तो रो क्यों रही है मंगल जाता हो न सब ठीक हो जाएगा हाँ मैंने पहले ही कहा था कि मच जाओ कितनी भारो का उसे पर वो माना ही नहीं का जाएगा हुआ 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 ओो ओो हुआ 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 है का वी odc Mango जो तियाँ जो जो ग्री एंट्जाएव eहूस जए कुम जज ऐसे खूमआ दिश्धान, क्योंआ आरेफें रहते हैं और ञोग पुमारbbe लेहEटा है झाल ऱस्ट को जह रहन से एड़ हैं, थाओा है उहाँ कि कर दो में है, कि भूम बढ़ है उड़ जहाँ कि कृता है। ह। जक ह। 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 तक ह। ह। जब जब फोन है जब फोन जब बोलो जब जब आए 13 साल हो चुके हैं मैं जह चैन के नींद सोय हुई मुझे हर पल हमेशा मेरे बहन की रोने की आवाज ही सुनाई देती है उसने मेरे सामने ही कसम खाई थी कैसी कसम पता है तुससे और तेरे बच्चों से वो कभी नहीं मिलेगी और उसने अपनी कसम पूरी भी की लेकिन तुससे शादी करवाना मेरी बहुत बड़ी कलती थी जो मैं भुगत रहा हूँ आज के इस दिन का बहुत इंतिजार किया है मैंने कहते हैं अगर सच्चे दिल से चाहो तो ब्रह्मान उसे पूरा करता है और आज बो दिन आही गया है जब मैं तुझे अपने हाँ से सजा दूँगा पुस्ट पुस्ट अ माता है पुस्ट वेशन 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 उपर की तरफ चलो जन्दिक सिद्दू सिद्दू चले जाओ जाओ सिद्दू सिद्दू जाओ जाओ सिद्दू जाओ सिद्दू सिर्फयो सिद्दू सिर्फण इस धर्दी पर ही हमने जनम लिया है और इसी पर हम जीते हैं और निशानियों को छोड़ कर चले जाते हैं और मैं सूरज की दिशा को देख कर घोड़े को दोड़ाता जा रहा हूं डरावनी अंधेरी रातों में मैं तुमसे तुमारे आसूं से बात कर रहा हूं हर दिन की तरह ये दिन भे निकल जाएगा ये तो जिन्दगी का काल चक्र है जो हमेशा यूँ ही चलता रहेगा अझा यूँ हो लंखर श्यंखर अаз성을 खाफऊ मैंगर कि लो कर दो सिर्सकेट वपनेशान हो भी घर आइए कर दो आई bucks आफिछर तुम्हें बुला रहे हैं तो तर आई ए ए मुण रहे हैं तुम्हें तुम्हें दुम्हेंत सर रिकेटिर रांपसाद है स्तमांड जियो रिपोर्ट बैक होंग सर इस अफिशल और पर्सनल सर आइड इडिन्ट चेक तर नेक्स ताइम प्लीज चेक इट सर मैंने ही चाहता कि ट्रेनिंग में कोई बाद हाए तेरे बाप ने तुझे बुलाया है त्या मुझे पापा ने किसलिए बुलाया होगा ठीक है बागी सब तुम देख लेंगा ओके सर अफिल टेक इलिए यंग मैं यहां क्यों आए हो किसलिए आए हो सब जानता हूं आप तो मेरे बारे में जानते ही हो ना तो यहां के क्यों सब बताते हो चलो जाओ क्या हो गया यह बहुत लुग एपसलूटली फाइन और ऐसी क्या परेशानी है एमर्जंसी चुट्टी क्यों लेने के लिए बोल रहे हो और इस तरह बीच में बुलाने का मतलब इससे मेरा रिकॉर्ड खराब हो सकता है इसलिए क्यों आया था तुझे पता है क्या उन्हों शरम नहीं आती कुंडे की तरह बरताव करते हुए तू एक ब्रिकेडियर का बेटा है बूल गया क्या अगर इस तरह करता रहेगा तो बड़ा ओफिसर कैसे बनेगा और आप आपको कुछ नहीं कहना ऐसे मा मैं एक बात बोलूँ क्या है मुझे नास्ता करो बहुत भूग लगी है पता है सब लोग क्या कहते हैं तुम्हारा बेटा यूनिफर्म की आड में एक गुंडा है इतने बड़े हो गये हो तुम यह सब करते अच्छा लगता है अकल है या नहीं सुनिया जी अब मैं आपके बेटे को और नहीं संभाल सकती अब आप और आपका बेटा क्या है प्रकाश जी अब आपकी बारी है चलिए शुरू हो जाइए लेकिन तेरी मान कुछ बाते तो सही बोल रही है तो हर चीज को मजाग में क्यों लेता है तु वहां जाता है तुझे वहां मिलता क्या है बता आप मुझसे चाहते क्या है रिगेडियर सुन्दर राजम अगर उसने तुम पर चार शीट दाखिल कर दी न तो तुम्हारा फ्यूचर बरबाद हो जाएगा जरा प्रैक्टिकली सोच कर तो देखो सोच कर देखा मैंने उसके बिना मेरी जिन्देगी कैसी लगेगी मैंने सोच कर देखा तो आगे मुझे पूरा भयान कंधेरा दिख सुनिये आपके बीवी चली गई मैं तुम्हारे साथ दोस्त की तरह ब्याइव करता हूं लेकिन इस मामले में एक बाप की हैस्यत से पूछ रहा हूं इस बेकार के लफड़े को छोड़ो और मेरी बात मलो क्या बोलते हो ठीक है छोड़ देता हूं देखिए कुंडली के अनुसार तो इन दोनों के 36 गुण मिल रहे हैं सम्मंध बहुत बढ़िया रहेगा जितना जल्दी हो सके शादी का मुरत निकलवा ही लीजिए ऐसी बात है तो समय बर्बाद नहीं करेंगे जितनी जल्दी हो सके हम ये शादी कर देंगे जैसा मैंने पहले कहा था मैं भी शादी के लिए तैयार हूँ आप एक बार बामा से पूछ ले तो बामा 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 Shri Shant, यही नाम हिना तुमरा? Shrikant Shrikant I think you're amazing Baba बामा Shrikant Shrikant बामा हमारी जोडी बिल्को परफेक्ट है मैं एक अच्छी लाइफ पार्नरपन के दिखाऊंगे तुमारी फैमिली सो लफली आंटी भी अच्छी दिखती है And our kids I'm sure they'll be amazing I mean just look at us Actually just look at me But There is a small problem What problem? There is the problem One second Why are you late? You're always late Catch it My boyfriend My boyfriend I'm Ram Prasadji Also Bama का boyfriend हूँ जरा उठिये उठिये दो क्या मतलब Bama मेरी होने वाली बीवी है अगर तू उससे शादी करना चाहता है तो मुझे मारना होगा अबे खड़े होने को बोला तुझे रुद्रा Stop it आप हमें इस तरह से बदनाम क्यों कर रहे है थोड़ी सीवी तमीज नाम की चीज नहीं है क्या रुद्रा ये क्या कर रहे हो तुम क्या सर पांस सेकंड में भेहोश हो गया सर अगली बार ऐसी गलती मत करना मतलब कोई स्ट्रॉंग लड़का लेकर आईए मेरी तरह बामा मैं आ गए ये डॉन्ट वर्यांटी दो बज़े से पिले ट्रॉप कर दूँगा ये कल सुब आत बज़े पहले इसे मिलेटरी अकेडमी से बाहर होना होगा फिर इस पर चार्शीट दाखिल होगा इसकी वज़े से मेरी बहुत बदनामी हो चुकी है मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ूँगा इसे जेल की हवा खिलाऊंगा मैं एक्सक्यूज मी सर सर मैंने और मेरी पतनी ने इसे बहुत समझाने की कोशिश की ये सब उसके फ्यूचर और रिकार्ड को खराब कर देंगे हमने उसे बहुत समझाया अब ये कोई छोटा बच्चा तो है नहीं जो इसे मार-मार कर समझाये और ये आपको अपनी बेटी पर कंट्रोल नहीं है आपको मेरे बेटे के पर चार्चीट लगा रहे है ये कहां का न्याय है आप जरा न्याय धर्म की बात मत करिये तो बहतर होगा एक ब्रिगेडियर के घर में घुस कर धमकी देना कितना बड़ा जूर मैं पता है मैं कुछ सोच कर चुप बैठाओं अगर आप लोग अपने बेटे को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो मुझे करना आता है आप मुझे कंट्रोल में लाएंगी सर तो मैं घर जामाई बन के घर पे आऊँ चुप कर तेरी जुबानी तेही दुष्पन है तुम शांतरो रुद्रा तुम ज़रा अंदर जाओं मैं क्यों अंदर जाओं एई तुम कहा जारी हो चलो यहां बैठाओ यहां बैठाओं मैं आपनी बेटी को आस्ट्रेलिया भेज रहा हूं पर एक बात सुन लेचिए यह लड़का उसके जिंदगे में नहीं आना चाहिए लेट्स ओप सो सोच रहों कि सिविलियन बनकर जीओं सिविलियन वो क्यों मेरा यह आर्मी ओफिसर बनना तुम्हारे पापा को पसंद नहीं है वा में आपिसर को पसंद करते हैं तुम्हें नहीं इन एनिकेस आम अगर में कोई डॉक्टर या एंजिनियर या बनिया की दुकान पर काम करने वाला होता तो वह हमारी इसादी करेंगे तुम चाहे दो भी हो या ओटो ड्राइवर ट्रॉक ड्राइवर या बार ओनर तुम चाहे जो भी करोगे मैं तुम्हें ही बसंद करूंगी I'll still love you तुम्हारे पापा कह रहे थे तुम कहीं बाहर जा रही हो हुँ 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 बताओ अब कॉट थू डीकन युनिवर्सिटी डीकन ऑस्ट्रेलिया एन यू गोईग रुद्रा सच कहो तो मुझे नहीं लगा था मुझे अद्मिशन मिलेगा लेकिन अब क्योंकि मिल गया है तो पापा कह रहा है आइमस्ट को तुम क्या सुचती हो आइम दिंकेंग इस आइडिया तू देखो कुछ तिन हम दनों अलग रहेंगे तो अच्छा होगा मैं पढ़ाई कहतम कर लोंगी तुम ट्रेनिंग कहतम कर लेना देन विल दू वाट वी हाव तो दू आज़ कितने लॉंग डिस्टेंस रिलिशन्शिप्स होते हैं क्या फरक पड़ता है यू न यू दिस देज विद फेस्टाइम इन स्काइप अल इतल बी लाग वे राइट नेक्स तो इच अधार रुटरा मुझे तुम्हारा ही फेस देखना है तुम्हारे आउस्टेलिये जाते हैं किसे अंग्रेश से तुम्हें प्यार हो गया तो तब मेरा क्या होगा अंग्रेश से प्यार चुप रहो मुझे जैसी इतनी क्योट और खुबसुरत दड़की को पटाना बहुत मुश्किल होता है लेकिन उन्हें नहीं रोक सकती मैंने उसी दिन कहा था तुम सिर्फ मेरी हो सिर्फ मेरी हो मैं भी तो यही कह रही हूँ कि मुझे पटाना मुश्किल है क्योंकि मैं तुम्हारी हूँ सिर्फ तुम्हारी मैं तुम्हारी मानत हूँ सिर्फ तुम्हारी मुझ पर भरोसा करो मैं तुम्हारी अमानत हूँ सिर्फ तुम्हारी मुझ पर भरुसा करो यही सुना था उसकी जुबान से मैंने उसके बाद मैं उसे कभी नहीं मिला मिला ही नहीं? वोड़ी मीन? मैंने बहुत कोशिश की लेकिन उसने माना ही नहीं अगले हफते वो ऑस्ट्रेलिया चली गई उसे देखे बिना मुझसे रहा नहीं गया फिर थोड़े पैसे एकठा करके मैं उसे मिलने ऑस्ट्रेलिया चला गया था ऑस्ट्रेलिया में जाकर उसे क्या मिला? पर मिली की नहीं मिली? मिली थी लेकिन जानते हो उसने क्या किया अपने घर में जाकर दर्वाजा बन किया ना उसने दर्वाजा खुला और ना ही मुझसे बात की ऐ लड़की तो पथर दिल निकली मैं जानता हूँ कि वो मेरी बामा नहीं है अब वो पूरी तरह से बदल चुकी है इसलिए चार सानों से मैं अपने दिल को समझा रहा हूँ अब मेरे लिए बामा कुछ नहीं है लेकिन कल यह लेट रहा है था उसके छोटे भाई ने मुझे जलाने के लिए इसे भेजा है ये तो शादी का इंगिटेशन है पुलिस वाले से शादी कर रही है ये क्या बगवास कर रहा है यार उसके शादी से मुझे कोई अतराज नहीं है लेकिन वो पुलिस वाले से शादी कर रही है ये मुझे तकलीफ है नहीं कुछ समझा नहीं सर वो क्यूं एक पुलिस वाले से शादी करने के लिए राजी हो गई I don't know सर तुम्हें बिना कुछ बोले तुम्हें छोड़कर जाने की वज़ा क्या थी आइड़नो तुम्हें छोड़कर जाने की वज़ा जाना नहीं जाओगे तुम मैं उसे कब कब भुला चुका हूं दुबरा उस बात को क्यों दोराना शायद प्यारे सा ही होता है मोरे घर आए अत्मन सुख पाए और फिर हम पर से मन जाएंगे वाए लेट गो कहां सर वी बिलिव नौ एंफॉर तो फाइव आउस वी ते लंच के पहले वहाँ जाना अम कहां जाने वाले हैं बले ही तुम नहीं जाना चाहते हैं लेकिन हम लोग जाना चाहते हैं की बात क्या है लेटेनेंट हमारी यूनिट में सब लोग और इसको फॉलो करते हैं कभी हार नहीं मानतें जो दो दो किर समाग्स सजन मोडे घर आय सजन मोडे घर आय सब्सक्राइब सजन मोडे आय सब्सक्राइब मंगलगाब चाकपुराब खथा जोत मतन चन्ट जड़कत चंड्र भाल अलाग जमक कत मुन्न ख़िषगे अलगर बारतीब बथ्षभ हर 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 बारतीब बथ्षभ हर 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 टागेट सब्टेट, शीजिए है रुट्रा, जाओ वचे जानकरी अना, गड़ लगड़ बहुतार भी है रुट्रा भी खाल कराना ना था सर्फ दो मिनिट के लिए मैं या तुम्हें परिशान करने के लिए नहीं आया हूँ टो मिनिट्स बहुत खुबसूरत लग रही हो इससे पहले तुम्हें ऐसा कभी नहीं देखा रुद्रा तुम यहां से चले जाओ प्लीज यह शादी तुम्हारी मरज़े से हो रही है प्लीज गो जवाब दो मैं यहां से चला जाओँगा बामा आती हूँ आफ टो गो क्या भी मुझे प्यार करती हो कल तुम दूसरे की बीवी बन जाओगी उसके कर पाद कि मैं यह नहीं कह सकता है हम हुआ हूँ हम हुआ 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 है हुआ हुआ हि हुआ है झाल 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 चलो उठो ये मेरी अमानत है सिर्फ मेरी रुद्रा अगर तुम इस से शादी करना चाहती हो तो पहले मुझे मारना होगा रुद्रा प्लीज सीन ग्रेट मत करो एक बार मुल्ले बस सुनाई नहीं देता चलो उठो पुलिस वाले की शादी है ना इसने चाहर तरफ कुटे गहरे हुए है हमा घर्टा मुझे लड़ा फिर बात करते है गेट आउट I'm sorry It's okay uncle It's okay कोई बाद नी मैं तरह रहा हूँ कर लुँन बाद रहा हूँ कर दुँन सक ए? से में बालो heiß से घ्लुट vara हूँ मा ऩम अ revolutionary इस कि अभर वा के लिए मैं तवानर, कमॉर अच्छे साच तूरुज़, है तो न्यानर, कमॉर मैं अचरा यार। पोलिप्स अचेडमी में कोल्ड मेडलिस्टू, नेशनल लवल एक बॉक्सिंग चैंपियन वेल दन दमाद जी आथ ने तो कमाल कर दिया हम लोग यहां तुम्हें कंदे पर उठाकर ले जाने के लिए नहीं है आप सेन थाइब दिए लेटर दन दिस आप सेन दिए तेक यह ट्रैश और लेव यहाँ यहाँ कम आप और गो भुआ हाँ यहाँ एक समय है मुपा है जै वुवह करें रहते ही करें है करें pourquoi वहते है ओड अ माँ ओड और इनने कर दो अऑ 的 इत्ड़क इए ुए वाध्राए वाध्राए ुए I am ok I am ok क्यों कर रहे हो तुम यह सब मैं भी तुम से यही बूच रहा हूँ कि तुम ऐसे क्यों कर रही हो तुम मुझे छोड़ कर क्यों गई थी पिछले चार साल से मैं तुमारे लिए तृडब रहा था आज मुझे इसका जवाब बिलना ही चाहिEvet आज तुम्हें से शादी करने वाली हो ना बेशक कर लो लेकिन उससे पहले तुम्हें मुझे जवाब देना होगा तुम्हें जवाब चाहिए ना तो जाकर अपने पिताजी से पूछो आज मेरी जो यह हालत है ना that's because of your father यह तुम क्या खहरी हो जो कहना है साफ साफ बोलो तो जाकर उन्हीं से पूछो उन्हों नहीं मुझसे कहा था तु स्टे आवे फ्रम यू अकैडमी से तुम्हें कब का डिस्मिस कर दिया गया होता पता है तुम्हें मेरे पापा ने तो सारी तैयारियां कर रखी थी अगर कि होते पिताजी यशा ने कर सकते बामा है। कि एस एमां इससद्रेइं लिए हैसे कौल यूह दू अन्होंहें ल्यां दून की अगर उललत हमूदा तो क्या तुम मुझे बूल जाओगि अंखे लार क्या कर सकती थी मैं एजली तुम्हें पता है मुझे असनुन प deliberately वोरी तरह से टोट चुकी थी मैं and you come here on my wedding day and ruin everything for me you ruin everything for me जाओ यहां से leave I'll a day Hi auntie थोड़ा सालोब जोड़ा सालोब you want to have some? can you pass this please? chicken for you little chicken? क्या हुआ शर्वार है क्या है अच्छुकर यह लूब जरह दाल पास करना रुद्रा दो मुझे मुझे बताए बिना उन्होंने यह सब क्यों किया तुम कर सकती हो पर पापा कि इस मैं बेस्ट फ्रेंड उन्होंने ऐसा क्यों किया यह राज किसी को भी नहीं बताया जब तुम दो साल के थे तब तुम्हारे बापा और मैंने अलग होने का फैसला किया था पर हम दोनों हो नहीं पाए इसकी वज़े तुम हो तुम हो कारण की हम दोनों मिलकर जी रहे है यह बात मुझे तुम्हें नहीं बतानी थी लेकिन आज बतानी पढ़ रही है क्योंकि हाला थी कुछ ऐसे हो ग पापा का एक औरत के साथ ना चाया संबंध है पापा ने लेकिन उसका इस बात से क्या संबंध है संबंध है वो औरत कि वामा की मा थी वाट लेकिन वो रिष्टा जादे दिनों तक नहीं ठीका था बीच में ही टूट गया लेकिन थोड़े ही दिनों के बाद कि हमें कहीं से पता चला कि वो प्रेग्नेंट है तो फिर बामा मैं नहीं जानती और हमने जानने की कोशिच भी नहीं की बिटा हम लोगों ने सूचा तुम्हारे और बामा के बीच जो रिष्टा है वो तीनेज इंफाच्वेशन हो सकता है कुछ दिनों के बाद बदल जाएगा लेकिन तुम लोगों का ये रिष्टा हाथ से आके पड़ गया तब हमें कुछ ड़न महसूस होने लगा इससे पहले कि ये उसे कुछ नहीं का इसके बरे में जानती है हम हम जानते हैं शाथ उसकी माँ पही जानती होगी लेकिन उसके पापा को कि नहीं कि रुद्टर रुद्र इस सब में तुम्हारी कोई कल़ती नहीं है कि तुमने कुछ गलत नहीं किया सारी गलती हमारी है तुम प्लीज रुद्रा में रीली सॉरी सारी रुद्रा सारी सारी क्यों पिताशी कभी कभी ऐसा भी हुआ है तुम पिताशी कभी कभी ऐसा भी हो हो जाता है कि आपको और कोई नहीं मिला किया कि यह तुम से मैं पूचु दो 5 तेक पेट पानों अफिस जाव दूशे याव! अवेक में! अनीर ब्रेशर रेड़ा के अनीर ाहा! कि अई बिखने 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 झाल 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 झाल